हेलो एवरीवन, तो जैसा कि हमने पहले Deductions कल पढ़ी थी, हमने थर्टीन Deductions हम पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से जाके आप उन Deductions को पढ़ सकते हैं। ठीक है, आज की वीडियो करने के बाद हमारी Deductions जो होंगी वो सारी कंप्लीट हो जाएंगी। तो डिडक्शन हमने कल जब कंप्लीट की थी तो हमने कहा था सी वाली और जी वाली डिडक्शन हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, तो इसीलिए हमने अब नेक्स्ट वीडियो मैंने बनानी शुरू कर दी है, तो अब बन जाएगी फटाफट से और आप देख लेना इसको। क्या है इसके अंदर हमने डिडक्शन जो स्टडी करनी है एटी सी की, eighty C, eighty triple C, eighty C C E, eighty C C D, ये चार डिडक्शन हमारे सी की हम पढ़ेंगे और जी में हम पांच डिडक्शन पढ़ने वाले हैं, eighty G, eighty double G, eighty double G A, eighty double G B, eighty double G C. तो बिल्कुल ध्यान लगा के नोटबुक पेन लो और बैठो फटाफट, और फटाक से हम इनको रिवाइज करते हैं। देखिए हमारे नेक्स्ट जो मतलब सबसे पहले डिडक्शन जो आती है सेक्शन 80C के अंदर, तो 80C सी जो डिडक्शन है हमारी ये कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड होती है। कंट्रीब्यूशन किस चीज में? प्रोविडेंट फंड में या फिर लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम हम कह सकते हैं, उससे रिलेटेड जो डिडक्शन हमें मिलती है वो सी में मिलती है, 80C की डिडक्शन। और 80C की डिडक्शन हमारी अमाउंट कितनी मिलती है, मतलब कितने अमाउंट की डिडक्शन हमें मिलती है, दैट इज वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की हमें डिडक्शन मिल जाती है 80C के अंदर। अब हम बात करते हैं eighty triple C. Eighty triple C के अंदर अब क्या होता है, देखो ये सी वाले डिडक्शन आ गई ना, तो आएगा तो हर जगह provident, sorry contribution, contribution, C, C से कंट्रीब्यूशन। तो पहले वाले में हमने पढ़ा कंट्रीब्यूशन किससे, मतलब सिंपल सी है तो कंट्रीब्यूशन प्रोविडेंट फंड में या लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम की वहां पे बात हो रही थी, उसकी डिडक्शन मिल रही थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की, डिडक्शन मिल रही थी इंडिविजुअल और एच यू एफ को। अब ट्रिपल सी में क्या कहता है कि deduction in respect of contribution to certain pension fund, वहां पे सिर्फ बात प्रोविडेंट फंड और लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम की थी, इधर बात हमारी आ जाती है पेंशन फंड, क्योंकि ट्रिपल सी हो गया ना तो कंट्रीब्यूशन तो कर रहे हैं, किस चीज में कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं भाई, सर्टेन पेंशन फंड, कुछ पेंशन फंड्स है उसमें हम अगर कंट्रीब्यूशन करते हैं तो ट्रिपल सी यानी तीन तीन लोग आके हमें डिडक्शन देते हैं, इस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं। इसकी भी अमाउंट सेम रहती है हमारी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और अमाउंट जितना पे किया विच एवर इज लेस, ठीक है। तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ही की डिडक्शन हमें मिलती है ट्रिपल सी के अंदर। कंडीशन वही है भाई, अगर तुम्हें सी में डिडक्शन मिल जाती है तो फिर तुम ट्रिपल सी के अंदर एलिजिबल नहीं होते हो। मेन बात यही होती है कि आपको जो मैक्सिमम अमाउंट की डिडक्शन मिलती है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की ही मिलती है, मतलब इस सी के अंदर आने वाली सारी कैटेगरीज में, वो अभी हम आगे पढ़ेंगे भी। अब डबल सी ई के अंदर क्या होता है, अभी मैंने आपको सी सी डी क्यों नहीं कराया, क्योंकि लॉजिकली तो ऐसे चलना चाहिए कि पहले सी फिर ट्रिपल सी आया, तो अब सी सी डी भी तो डिडक्शन है, उसको हम नेक्स्ट स्लाइड पे कवर करने वाले हैं, लेकिन पहले हम सी सी ई कर लेते हैं, ठीक है। सी सी ई वैसे अगर आप करना चाहो तो चलो ठीक है, पहले सी सी डी ही कर लेते हैं क्योंकि कंफ्यूजन रहेगी अदरवाइज। तो सी सी डी हमारी किधर चली गई है, ओके, ये रही हमारी 80CCD। सीसी अभी हमने पहले डिडक्शन की है सी, 80C की डिडक्शन किससे रिलेटेड है? लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम से रिलेटेड है और प्रोविडेंट फंड के अंदर कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड थी सी वाले। ट्रिपल सी आ गया तो contribution to certain pension fund, amount दोनों में कितनी थी? वन लाख फिफ्टी, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की हमें डिडक्शन मिल रही थी। अब हमारी बात आती है दैट इज, uh, CCD में, यानी डबल सी डी वाली जो डिडक्शन है इसमें क्या कहते हैं? इसमें भी कंट्रीब्यूशन सी आ गया तो कंट्रीब्यूशन तो आएगा ही आएगा, लेकिन किस चीज में? Contribution to pension scheme of central government. ये पर्सन कैसे लिखा गया यहाँ पे, तो दिस वन इज एक सेकेंड, तो ये वाली जो हमें, हमें डिडक्शन मिलती है 80CCD की, ये डिडक्शन किससे रिलेटेड होती है हमारी? Contribution to pension scheme of central government. Let me check once. या contribution to pension scheme of central government. अब सेंट्रल गवर्नमेंट की कुछ पेंशन स्कीम्स होती हैं, उसके अंदर अगर कंट्रीब्यूशन आप करते हो तो आपको डिडक्शन मिल जाती है सीसीडी के अंदर। अब डिडक्शन कैसे मिलती है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डिडक्शन है और इसी डिडक्शन की वजह से मैंने आपको कहा था कि मैं सी वाले डिडक्शन और जी वाले डिडक्शन आपको अलग कराऊँगी। देखो ये बिल्कुल अगर आपको एक बार दो सेकंड के अंदर आपको समझ आ गई ये डिडक्शन तो कभी कंफ्यूज नहीं होगी। कैसे है देखो, अगर कोई भी एम्प्लॉय है सेंट्रल गवर्नमेंट का, अपॉइंट किया जाता है वो कब, या तो, अ, 2004 के बाद किया गया है या एज ऑन है ये यहाँ पे, या फिर वो 2004 से वाले दिन या उसके बाद किया गया, मतलब 2004 के बाद एम्प्लॉय जो है वो अपॉइंट किया जाना चाहिए, या तो 2001 अप्रैल 2004, फर्स्ट अप्रैल 2004 या उसके बाद अगर कोई एम्प्लॉय अपॉइंट किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, तो ऐसे केस में आप जितना अमाउंट कंट्रीब्यूट कर रहे हो, कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट, या फिर 14% ऑफ सैलरी विचएवर इज लेस की आपको डिडक्शन मिल जाएगी। ध्यान रखने वाली बात क्या है, सीसीडी के अंदर हमें को-, अ, जो डिडक्शन मिलती है वो डिडक्शन मिलती है हमारी कंट्रीब्यूशन टू पेंशन स्कीम के अंदर। अब सेंट्रल गवर्नमेंट की ना एक स्कीम है कि भाई अपना मतलब पेंशन स्कीम है, वहाँ पे कंट्रीब्यूशन करते रहते हैं, ठीक है। तो कंट्रीब्यूशन अगर आप कर रहे हो तो आप अगर बाय चांस एक ऐसे एम्प्लॉय हो जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू अपॉइंटेड किए गए हो, अपॉइंट कब हुए हो आप, फर्स्ट अप्रैल 2004 को या उसके बाद आप अपॉइंट करे गए हो, तो ऐसे केस में जितना भी सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट कर रही है या आपकी जितनी भी 14 मतलब सैलरी है उसका 14%, तो जो भी दोनों में से लेस होगा उसके आपको डिडक्शन मिल जाएगी। सेकंड थिंग क्या है, amount contributed by other employer और 10% ऑफ द सैलरी। अगर बाय चांस वो जो एम्प्लॉय है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपॉइंट नहीं किया है तो अगर एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट मतलब अपॉइंट किया है तो एम्प्लॉयर ने जितना कंट्रीब्यूट किया गया है और टेन परसेंट ऑफ़ सैलरी का, जो भी इन दोनों में से लेस होगा उसकी क्या मिल जाएगी, यहाँ पे आपको डिडक्शन मिल जाएगी। यहाँ पे जो डिडक्शन आपको मिलती है, इस डिडक्शन को हम काउंट करते हैं eighty double C D two के अंदर। यानी ये जो डिडक्शन होगी, ये डिडक्शन हमें ऐसे बताने पड़ेगी ना, मतलब वैसे ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल सिंप्लीफाइड करते हुए चलो कि eighty double C D two के अंदर हमारी ये डिडक्शन आती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जितना कंट्रीब्यूट किया और forty one percent of salary whichever is less, जितना एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया और ten percent of salary whichever is less की हमें डिडक्शन मिल जाती है, ठीक है। दूसरी बात देखो, यहाँ पे दोबारा से यही बात बता रखी कि अगर एम्प्लॉय अंडर एम्प्लॉयर की है, ठीक है, तो जितना अमाउंट डिपॉजिट कराया गया है एम्प्लॉय ने जितना अमाउंट अब तक डिपॉजिट कराया है और ten percent of salary whichever is less, ये ये भी तो यहीं पे था। तो मेन बात क्या है कि अगर बाय चांस किसी एम्प्लॉय को सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जितना अमाउंट कंट्रीब्यूट किया गया है वो, या फिर फोर्टीन परसेंट ऑफ़ सैलरी, इन दोनों में से जो लेस होगा उसकी डिडक्शन मिलेगी। लेकिन अगर कोई एम्प्लॉय एम्प्लॉयर ने हायर किया है, यानी कोई एम्प्लॉयर है उसके ऊपर, सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है, एम्प्लॉयर है, तो ऐसे केस में जितना भी अमाउंट डिपॉजिट कराया गया है या फिर टेन परसेंट ऑफ़ सैलरी जो भी कम होगा दोनों में से उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। अगर बंदे का सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है तो ऐसे केस में उसको twenty percent of his gross total income की डिडक्शन जो है यहाँ पे मिलती है। और जीटीआई आप जैसे कैलकुलेट करते हो, मतलब उस तरीके से मतलब करते हो ना आप ग्रोस टोटल इनकम को, तो कैलकुलेट एक तरीका होता है ना हमारा जिसके अंदर हम क्या मतलब वही कि डियरेंस अलाउंस हमने इफ़ वाला लेना है, जिसके अंदर टर्म्स एंड कंडीशन वाला जो होता है वो वाला लेना है, और बाकी अलाउंसेस और परक्यूजिट हम ऐड नहीं करते, वो वाली सैलरी हम लेते हैं। तो ऐसे केस में जो भी हमारी जीटीआई होगी उसका ट्वेंटी परसेंट तक का हमें डिडक्शन मिल जाती है। जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में डिडक्शन मिलती है और जो मतलब एम्प्लॉयर के अंडर कोई एम्प्लॉय काम कर रहा है, इन दोनों के अंदर अगर कोई डिडक्शन मिल रही है तो उसको हम कहते हैं सेक्शन eighty double C D one के अंदर ये डिडक्शन मिली। बिल्कुल कुछ नहीं करना आपने, आँख बंद करो, सोचो। एटी सी सी डी की डिडक्शन मैं आपको याद करा रही हूँ। एटी सी सी की डी की डिडक्शन हमें मिलती है कि जब पेंशन स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट की एक, उसके अंदर आपको डिडक्शन मिल जाती है सीसीडी के अंदर। कैसे मिली है हमें? देखो, धक्के खा खा के हमने मतलब पेंशन मिलनी शुरू हो गई, धक्के खा खा के हम याद कर सकते हैं, और सी से तो कंट्रीब्यूशन है ही, तो कंट्रीब्यूशन धक्का, ठीक है। तो कंट्रीब्यूशन किस चीज के अंदर हम बात कर रहे हैं, यानी पेंशन स्कीम के अंदर कंट्रीब्यूशन किया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, ठीक है। अब आ, क्या सिचुएशन हमारे सामने क्या है, या तो हम खुद सेल्फ एम्प्लॉयड है, या फिर हम किसी एम्प्लॉयर के अंडर काम कर रहे हैं, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर काम कर रहे हैं। तीन ही सिचुएशन है हमारे सामने। अगर तो हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है तो हमें ट्वेंटी परसेंट हमारी जीटीआई की डिडक्शन मिलेगी।
अगर हम किसी एम्प्लॉयर के अंदर हैं तो हमें टेन परसेंट की डिडक्शन मिलेगी, सैलरी का टेन परसेंट। और अगर हम सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर अपॉइंटेड है तो हमें फोर्टीन परसेंट ऑफ सैलरी की डिडक्शन हमें मिल जाती है। ये विच एवर इज लेस का तो बिल्कुल सिंपल फंडा होता है कि भाई जितना तुमने कंट्रीब्यूट कर रखा वो, या फोर्टीन परसेंट, जितना एम्प्लॉय ने कंट्रीब्यूट कर रखा वो, या फिर टेन परसेंट, या फिर इसके अंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के अंदर सीधा सिस्टम है कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ जीटीआई का आपको मिल जाएगी डिडक्शन। तो यहाँ पे जो डिडक्शन हमें दोनों के केस में मिलेगी वो सेक्शन 80CCD 1 के अंदर आती है, और ये वाली डिडक्शन हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट वाले डिडक्शन 80CCD 2 के अंदर आती है। बिल्कुल सिंपल। इसके अलावा अगर किसी पर्सन ने पेंशन स्कीम के अंदर डिपॉजिट कर रखा है अमाउंट अप टू फिफ्टी थाउजेंड तो उसको डिडक्शन मिल जाती है, पचास हजार की ही उसको डिडक्शन मिल जाती है अगर किसी पर्सन ने पेंशन स्कीम के अंदर डिपॉजिट कर रखी है अमाउंट। तो जब ऐसी अमाउंट जो डिपॉजिट ये कर रखी होती है ना, तो इसको हम कौन से सेक्शन के अंदर काउंट करते हैं, ये सेक्शन हमारा होता है eighty double C D one B. और ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन इसलिए क्योंकि यहाँ ये वाला कई बार पूछ लिया जाता है कि ये अलग से फिफ्टी थाउजेंड है ना, दिया गया है, इनको डिडक्शन अलग से फिफ्टी थाउजेंड की मिल जाती है, तो इसलिए हम eighty double C D one B के अंदर इसको कंसिडर करते हैं। तो I guess ये सबको समझ आ गई होगी कि एटी सी सी डी की डिडक्शन इस तरीके से हमारी मिलती है। ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। अब आती है हमारी एटी सी सी ई की डिडक्शन। ये बड़ी सिंपल डिडक्शन है। ये कहती है देखो सी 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 करते करते तुम्हारे दिमाग खराब कर दिया, तो ई सी हमारा हो गया एग्रीगेट। तो एग्रीगेट अमाउंट की जो डिडक्शन हमें मिलती है वो हमें बता दिए। तो हम बता देते हैं कि भाई देखो सेक्शन एटी सी पढ़ा तुमने, एटी ट्रिपल सी पढ़ा, eighty C C D one पढ़ा, वन वाला कौन सा था जिसके अंदर हमारा हम एम्प्लॉयर वाला और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वाला था, वो एक्सीड नहीं करनी चाहिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से। यानी आपने यहाँ पे भी डिडक्शन मिली, आपको डिडक्शन यहाँ मिली, ठीक है, एटी सी के अंदर, फिर आपको एटी ट्रिपल सी के अंदर डिडक्शन मिली, फिर आपको eighty C C D one के अंदर डिडक्शन मिली, यानी यहाँ दोनों के अंदर डिडक्शन मिली। ये सारा सब कुछ मिला के आपका वन फिफ्टी से एक्सीड नहीं करना चाहिए। अगर आपकी डिडक्शन जो फिफ्टी थाउजेंड की अभी आपने देखी eighty C C D one B के अंदर ये आपको डिडक्शन मिलती है, तो इसके, इसको हम वन फिफ्टी के अंदर काउंट नहीं करते। Deduction up to fifty thousand under section eighty C C D one B is in addition to the overall limit of one lakh fifty thousand provided under section C C E. Okay, amount contributed by employer in pension scheme under section 80CCD 2 shall not be included in one lakh fifty thousand. अब ये सी सी डी टू वाली कौन सी डिडक्शन है? ये वाली जो डिडक्शन है, ये वाली डिडक्शन भी हमारी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड में काउंट नहीं होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये वाली डिडक्शन बच्चों को समझ नहीं आती है। रीजन क्या है कि इस तरीके से उन्होंने ये चार्ट देखा ही नहीं होता, तो माइंड में चीजें जाती नहीं है। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा पार्ट ये है कि आप इस डिडक्शन को यहाँ पे दो मिनट के अंदर सुन के ही जाएं। क्या सिंपल क्या सिंपल फंडा है इस डिडक्शन का? कि सीसीडी के अंदर होता क्या है कि या तो सेल्फ एम्प्लॉयड हम होते हैं या किसी एम्प्लॉयर के अंदर हमारा एम्प्लॉयमेंट होता है या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर हम काम कर रहे होते हैं। या तो हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है या फिर किसी एम्प्लॉयर के अंडर है तो उन दोनों को मिला के जो हमें डिडक्शन मिलती है वो सीसीडी वन के अंदर डिडक्शन मिलती है। और ये जो डिडक्शन हमें मिलेगी ये वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड वाले डिडक्शन में काउंट होगी जब हम एग्रीगेट करेंगे तो। डिडक्शन कैसे मिलती है हमें? ये बहुत सिंपल है कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सीधा ट्वेंटी परसेंट कर देता है जीटीआई का, जबकि एम्प्लॉय वाला सीधा कहता है टेन परसेंट। खुद का है तो हमारा राज है तो ट्वेंटी परसेंट, एम्प्लॉयर आते ही टेन परसेंट हो गया। सेंट्रल गवर्नमेंट किसी की सुनेगा नहीं और ना ही ये वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड वाले लिमिट में काउंट होगा। तो ये कहता है हम फोर्टीन परसेंट लेंगे, ऐसा तुक्का सा फोर्टीन परसेंट लेंगे हम सैलरी का, राइट। तो इनको कोई मना भी नहीं कर सकता। अब ये सब कुछ बात होने के बाद हमें ये बिल्कुल नीचे वाला बिल्कुल अलग ही है, ये वन बी वाला हमेशा अलग चलता है और सीसीई भी इसको रोक नहीं पाता। सीसीई एग्रीगेट बताता है कि भाई इतनी इससे ज्यादा आपको डिडक्शन नहीं मिलेगी, लेकिन वन बी को ये रोक नहीं पाता है। क्यों नहीं रोक पाता है? क्योंकि ये तो एक्स्ट्रा अमाउंट है कि अगर आप पेंशन डिपॉजिट, अगर आप पेंशन स्कीम के अंदर डिपॉजिट कराते रहते हो अमाउंट तो फिफ्टी थाउजेंड तक की आपको डिडक्शन मिल जाती है वन बी के अंदर, सीसीडी वन बी के अंदर। तो एग्रीगेट अमाउंट में बिल्कुल सिंपल समझाया कि भाई एटी सी हो या ट्रिपल सी हो, सी मतलब जो प्रोविडेंट फंड में और इंश्योरेंस में हमने जमा कराया, ट्रिपल सी मतलब जो हमने कुछ पेंशन फंड्स में पैसा लगाया है, सीसीडी वन कौन सी, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और एम्प्लॉयर वाली, वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। मैक्सिमम अमाउंट आपको वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की डिडक्शन मिलेगी। लेकिन वन बी वाले में पचास हजार की एक्स्ट्रा मिल जाएगी और टू वाले काउंट नहीं होगी, यानी फोर्टीन परसेंट ऑफ सैलरी का हम डिडक्शन दे सकते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब ये था कि जो सी वाले डिडक्शन होते हैं ना भाई, वो सारे मिल मिला के आपकी दो लाख तक की डिडक्शन आपको मिल जाती है, क्योंकि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तो ये सारे डिडक्शन यहाँ पे आ गई तो उसकी मिलती है और फिफ्टी थाउजेंड की ये आपको डिडक्शन यहाँ पे मिल जाती है, राइट। तो ये थी हमारी सारी सी की डिडक्शन के बारे में बातें। अब हम आते हैं अपनी जी के बारे में बात करते हैं। तो आज हम इतना ही कर लेते हैं, सी वाले डिडक्शन को कंप्लीट करो, उसके बाद हम जी वाले डिडक्शन पे करेंगे, right. Thank you, thank you so much.